यूपी के आजमगण में अहरौला थाना छेत्र के माहुल कस्वे में इस्तित देश्री शराब की दुकान से रविवार की शाम खरीदी गए जहरेली शराब पीने से दस लोगों की मौत हो गए इसके अलावा इलाज के दोरान तीन और लोगों ने दम तोड़ दिया अब मृत्कों की कुल संख्या 13 हो गई है पचास से अधिक लोग अभी भी बीमार है वहीं इस घटना से इलाके में हलकम मचा हुआ है साथ ही ग्रामीड गुस्ताएं हैं ग्रामीड इलाके में जगा जगा विरोत प्रदर्शन कर रहे हैं व्रत्कों के परिजनों का कहना है प्रशाशन कि लापरवाही से जहरीली शराव की छेत में विक्री हो रहे है वहीं मामला तनावपूर्ण है ऐसे में भारी पुलिस बल तैनात है बता दे कि मामले में दो लोगों को हिरासत में लेकर पूस्ताच की जा रही है इस मामले में डियम ने जिला आपकारी अधिकारी और अहरोला थाना ध्यक्ष को निलंबित कर दिया है ADG जोन वाराड़सी राजकुमार ने सोंबार को राद महुला पहुंचकर मौका मौाइना किया इस दोरान उन्होंने पुलिस अधिकारियों के साथ बैठक की और आवश्यक दिशाने देश दिये क्या मांग है आपकी करों रुपएया देना चाहिए आपकी पर हैं जो गतना हुई थी लगभव एक साल पहले गतना हुई थी उसमें पुलिस के द्वारा गेंग्स्ट्रेक की कारवाई की गई है इतने भी लोग थे उनकी 141 की गेंग्स्रेक्ट के अंतरगत प्रॉपर्ट होगी आपकी पकड सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल विद्रोही आनंद को और बेल आइकोन दबाना न भूलिए